नमस्कार, आपके साथ में सीके सिंह, आप देख रहे हैं News Watch India. खबरों की शुरुआत करते हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर में लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। बीस हजार करोड़ की परियोजनाओं की सौगात दी गई। इस दौरान पीएम मोदी ने जनसभा को भी संबोधित किया। पीएम मोदी ने देश के चुने हुए प्रतिनिधियों से कहा कि पंचायत हो या पार्लियामेंट, कोई भी काम छोटा नहीं है। यहाँ अपने कामों से हम अपने देश को आगे ले जा सकते हैं। अगर पंचायत में बैठकर ये संकल्प ले लें तो देश को आगे बढ़ाने के लिए काम करूंगा तो देश जरूर आगे बढ़ेगा।
अनेक वर्षों से परिचित भी रहा हूं, जुड़ा हुआ रहा हूं। मेरे लिए खुशी की बात है कि आज यहां कनेक्टिविटी और बिजली से जुड़े बीस हजार करोड़ रुपए, यह आंकड़ा जम्मू कश्मीर जैसे छोटे राज्य के लिए बहुत बड़ा आंकड़ा है। बीस हजार करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट का लोकार्पण और शिलान्यास हुआ है। जम्मू कश्मीर के विकास को नई रफ्तार देने के लिए राज्य में तेजी से काम चल रहा है। अनेक।
तो देखा आपने किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता को संबोधित कर रहे थे। जम्मू कश्मीर की जनता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीस हजार करोड़ रुपए की सौगात दी है और साथ ही अपने संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पंचायत स्तर पर यह कहा है कि पंचायत हो या पार्लियामेंट हो, हम अगर कोई भी चीज़ को ठान लेते हैं, किसी भी विषय को लेकर के सोच लेते हैं, तो कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। हम एकजुट होकर के देश का विकास कर सकते हैं, देश को आगे की ओर अग्रसर करने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बयान। प्रधानमंत्री आज जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं और कल की ही हम बात कर लेते हैं। प्रधानमंत्री के जम्मू कश्मीर दौरे से पहले लगातार हमने देखा कि जम्मू कश्मीर में किस तरीके की हलचलें तेज थीं। उसके उसके बाद प्रधानमंत्री का इस तरीके से जम्मू कश्मीर में पहुंचना और वहां की आम जनता को संबोधित करना। और इसी खबर पर हमारे साथ ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी शिवम जुड़ गए न्यूज रूम से। शिवम, प्रधानमंत्री का संबोधन, बीस हजार करोड़ का पैकेज देंगे, क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए चमन, मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से पीएम मोदी का ये 370 धारा जो हटी थी उसके बाद ये पहला दौरा है जम्मू कश्मीर का। तो पीएम मोदी वहां की जनता को ये दर्शाना चाहते हैं कि हम आपके साथ हैं, आपका जो भी विकास होगा वो हम करेंगे, बस आप हमारे साथ रहिए, हमारे विश्व, हम पे विश्वास रखिए।
जी।
और जो पहले होता आया है जम्मू और कश, जम्मू कश्मीर में जो पहले होता आया है, जो कश्मीरी पंडितों पे अत्याचार हुए और काफ़ी सारी ऐसी घटनाएं जिससे वहाँ के लोग अभी भी उभर नहीं पाए हैं। तो पीएम मोदी ने इस दौरे के साथ और जो उनकी परियोजनाएं हैं, लाखों करोड़ की जो उन्होंने परियोजनाएं दी हैं, इससे वो ये बताना चाहते हैं कि वो जनता के साथ हैं, वहाँ के लोगों के साथ हैं, वहाँ के नौजवानों को वो एक नई राह पर ले आना चाहते हैं।
लेकिन शिवम, बात तो देखने वाली ये भी होगी कि किस तरीके से, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह रहे हैं कि बीस हजार करोड़ का हम पैकेज दे रहे हैं, आप हमने सबने देखा है, लोग जनता जानती है कि पहले भी केंद्र सरकार लगातार योजनाएं लेकर के आती है, आम लोगों के लिए पैकेजों की घोषणा होती है, लेकिन वास्तविकता वास्तविकताओं में वो जो पैकेज है क्या धरातल पर पहुंच पाता है शिवम?
देखिए चमन, ये तो देखने वाली बात होगी कि ये पैकेज जम्मू कश्मीर के लोगों को कितना मिल पाता है, कितना उनका विकास हो पाता है। फिलहाल हमें ये देखना होगा कि अभी जो बीजेपी कर रही है वो सिर्फ एक काम यहाँ टारगेट हुआ हो रहा है कि वहाँ की जनता को वो विश्वास दिलाना चाहते हैं कि वो उनके साथ हैं। उन्होंने जिस तरीके से धारा तीन सौ सत्तर हटाई,
लेकिन शिवम, ये जो आप विश्वास की बात कर रहे हैं, विश्वास तो बीजेपी ने और केंद्र सरकार ने तीन सौ सत्तर धारा हटाने के बाद ही दिला दी थी जनता को, जम्मू कश्मीर की जनता को। उसके बाद जम्मू कश्मीर की जनता के लिए एक पैकेज लेके आना, और सवाल ये भी उठता है शिवम कि हम कल की बात कर लेते हैं, आज से एक दिन पहले की हम बात करते हैं, प्रधानमंत्री के दौरे से पहले किस तरीके से जम्मू कश्मीर के अंदर आतंकियां आतंकी हलचलें तेज हो गई थी। कल ही सुरक्षा बलों ने बड़ी कार्रवाई की आतंकियों के खिलाफ शिवम।
देखिए चमन, यही देखने वाली बात है कि जिस तरीके से अभी भी घाटी पर हमले की फिराक में आतंकियां आतंकियों घुसपैठ कर रहे हैं और कई सारी ऐसी घटनाएं हो रही हैं। पीएम मोदी के दौरे से पहले भी दो बार बमबारी हुई वहां पर, जहां उनका कार्यक्रम था वहां 12 किलोमीटर की दूरी पर आज सुबह फिर से बमबारी हुई।
जी।
लेकिन इससे अगर घबरा कर ये दौरा रद्द किया जाता तो वहां की जनता को एक मैसेज गलत जाता कि खुद पीएम मोदी डर के मारे नहीं आए। लेकिन पीएम मोदी ने वहां जाकर लोगों को संबोधित किया, कई सारी योजनाओं का उद्घाटन किया और शिलान्यास किया, जिससे लोगों को विश्वास जरूर होगा कि पीएम मोदी आए हैं और हम लोगों से उन्होंने बात की है। तो इससे वहां के जो नौजवान हैं उनको एक नई ऊर्जा तो जरूर मिलेगी कि जम्मू कश्मीर का अब विकास हो रहा है।
लेकिन शिवम देखिए, जम्मू कश्मीर में इस तरीके से पीएम के पहुंचने के बाद विपक्षी दल भी लगातार हमलावर हो गए हैं। महबूबा मुफ्ती है और भी गुलाम नबी आजाद साहब हैं, बड़े बड़े कद्दावर नेता हैं, उनका इस तरीके से केंद्र सरकार पर डायरेक्ट अटैक बोलना कि लगातार बीजेपी और बीजेपी पार्टी और केंद्र सरकार जो है ऐसी योजनाएं लेकर के आती है, तमाम दावे और वादे करती है, लेकिन असल असली हकीकत कुछ और ही नजर आती है शिवम।
देखिए चमन, आप थोड़ा पीछे अगर जाओगे, आप अगर पीछे जाओ तो जब धारा 370 नहीं हटी थी उससे पहले लगातार खबरें आती रहती थी कि जम्मू कश्मीर में पत्थरबाजी हुई है। लगातार ऐसी खबरें आती थी कि जो वहाँ के जवान हैं उनको उनके साथ अभद्रता की जा रही है। लेकिन जब से धारा 370 हटी है उसके बाद से लगातार वहाँ जो विकास चल रहा है, उसके बाद से महबूबा मुफ्ती और गुलाम नबी आज़ाद हो, चाहे कांग्रेस के नेता हो, चाहे वो महबूबा मुफ्ती हो, ये लगातार हमलावर हैं। क्योंकि अगर हम महबूबा मुफ्ती की बात करें तो वो लगातार इसलिए हमलावर हो रही हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि जम्मू कश्मीर में जो धारा 370 हटी है उससे कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर की जो विकास परियोजना है वो पीछे हटेंगी। लेकिन इससे उलट अगर देखा जाए तो धारा 370 जब नहीं हटी थी उससे पहले जो घटनाएं हो रही थी, महबूबा मुफ्ती ने उस पर कभी खुलकर बात नहीं की। उन्होंने हमेशा पाकिस्तान का साथ देते हुए बात की कि हमें पाकिस्तान से बात करना चाहिए, हमें पाकिस्तान के साथ साझेदारी करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने कभी खुलकर ये नहीं कहा कि आतंकिस्तान जो पाकिस्तान है वो इस वो जम्मू कश्मीर में आखिर आतंकवाद वही फैला रहा है।
लेकिन रक्षा मंत्री का कहना यह है कि शिवम की पाकिस्तान से अगर भारत अगर बात करेगा तो सिर्फ पीओके के मुद्दे पे बात करेगा। कश्मीर जो है भारत का अभिन्न अंग है, भारत का हिस्सा है। इस मसले पे तो भारत और भारत के जो भी आ, जो भी प्रधान सेवक हैं, प्रधानमंत्री हैं या और भी जितने भी मंत्रिमंडल है, विदेश मंत्री है, किसी प्रकार की बात ही नहीं होगी, सिर्फ बात होगी पीओके के मुद्दे पे।
देखिए चमन, जहां तक पाकिस्तान की बात है तो पाकिस्तान का केवल एक ही राग है कि वो कश्मीर मुद्दे पर ही बात करना चाहता है, जबकि हजार बार ये बात भारत के ओर से बता गई बता दी गई है कि जो कश्मीर है वो सिर्फ भारत का अभिन्न हिस्सा है, उस पर किसी दूसरे देश को अपनी बात नहीं रखनी चाहिए। लेकिन कश्मीर मुद्दे पर ही पाकिस्तान बोलता है। लेकिन पाकिस्तान ये नहीं देखना चाहता अपने मुल्क पर कि उनके यहाँ भी कितने आतंकी पल रहे हैं जो दहशतगर्द के तौर पर भारत को नुकसान समय समय पर पहुंचाते हैं। लेकिन अगर आप बात करेंगे कि अब कश्मीर में क्या चल रहा है, तो कश्मीर में जब से ये धारा 370 हटी है उसके बाद से आप देखेंगे कि पत्थरबाजी की जो घटनाएं थी वो कम हुई हैं और जो विकास के विकास की बात है वो थोड़ी थोड़ी आगे बढ़ रही है। लेकिन अगर आप एकदम से कहेंगे कि एकदम से विकास हो तो नहीं, क्योंकि जम्मू कश्मीर एक ऐसा स्टेट रहा है जो हमेशा विवादों से घिरा रहा है। वहाँ की जनता भी ये चाहती है कि हमारे साथ भी हमारे हमारे जो हमारे लिए भी विकास हो, हमारे लिए भी रोजगार के नए साधन खुले। तो पीएम मोदी के इस दौरे से काफी कुछ अहम हो जाता है।
लेकिन शिवम, देखने वाली बात यह भी है कि देखिए, आप कह रहे हैं कि विकास की जो बयार है वो बहती हुई नजर आ रही है, लगातार धीरे धीरे शुरुआत हो रही है उसकी, केंद्र सरकार शुरुआत कर रही है, चलिए हमने मान लिया। लेकिन धारा 370 हटने के बाद भी हमने देखा है घाट जम्मू कश्मीर के घाटियों में, कुलगाम में, पुलवामा में और लगातार तमाम जगहों पे जम्मू कश्मीर के अंदर किस तरीके से आतंकी घटनाएं होती हैं। लगातार आतंकी जो हैं उन जगहों पे अपने अपनी साजिश को पूरी करने की कोशिश करते हैं। सुरक्षा बलों के द्वारा लगातार कार्रवाई की जाती है। शिवम,
देखिए, इसी कार्रवाई की वजह से आतंकियों को ये उनके अंदर ये <clears throat> भावना पैदा हो रही है कि कहीं ना कहीं जो हमारी घुसपैठ की कोशिश है वो लगातार नाकाम हो रही है। इसीलिए पीएम मोदी के दौरे से दो दिन पहले काफी कुछ ऐसा घटित हुआ जो नहीं होना चाहिए था। अगर सुरक्षा बल अलर्ट नहीं होते, वहाँ की जो वहाँ का जो प्रशासन है वो अलर्ट नहीं होता, तो एक बड़ी घटना हो सकती थी। लेकिन कहीं ना कहीं आतंकियों को ये डर है कि पीएम मोदी जो है इस दौरे से जम्मू कश्मीर की जो जनता है उस वो उनके विकास को लेकर जो बात करेंगे, उनसे कहीं ना कहीं दहशतगर्द इस बात को लेकर घबरा रहे हैं कि हमारा जो टारगेट है वो कभी पूरा नहीं होगा।
बिल्कुल शिवम, बिल्कुल सही बात है। आ, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद शिवम। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। महाराष्ट्र में उठा लाउड स्पीकर विवाद के बाद हनुमान चालीसा पाठ के बाद सियासी घमासान अपने चरम पर है। Kirit Somaiya पर हमले के बाद राजनीति गरमाई हुई है। इधर कोर्ट ने राणा दंपत्ति को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। महाराष्ट्र में राजनीतिक घमासान अपने चरम है। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जोरों पर है। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा और लाउड स्पीकर को लेकर शनिवार को दिन भर हंगामा हुआ। अमरावती से निर्दलीय सांसद navneet Rana और उनके विधायक पति Ravi Rana खार पुलिस ने अरेस्ट कर लिया। सांसद navneet Rana को उनके पति Ravi Rana के साथ बांद्रा कोर्ट में पेश किया गया है। कोर्ट में पेशी से पहले navneet Rana के खिलाफ एक और मामला दर्ज किया गया। उनके खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ तिरपन के तहत मामला दर्ज किया गया। navneet Rana पर सरकारी काम में दखल देने का आरोप लगाया गया। बता दें कि शनिवार को दिन भर हंगामे के बाद पुलिस ने navneet Rana और उनके पति Ravi Rana को गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस ने सांसद navneet Rana और Ravi Rana को धारा एक सौ तिरपन यानी कि धर्म के आधार पर दो समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देने के मामले में गिरफ्तार किया है और दोनों को खार पुलिस स्टेशन ले गई। इस कार्रवाई को लेकर कई सवाल उठने लगे हैं। हालांकि राणा दंपत्ति को देर रात पुलिस स्टेशन से सांता क्रूज पुलिस स्टेशन भेज दिया गया। राणा दंपत्ति से मिलने पहुंचे बीजेपी के नेता Kirit Somaiya पर कुछ शिव सैनिकों ने हमला कर दिया। हमले इसमें Kirit Somaiya के कार का शीशा टूट गया और Kirit Somaiya के मुंह पर काफ़ी चोटें आई हैं। हमले को लेकर उन्होंने इसके पीछे शिवसेना का हाथ बताया है। फिर क्या, शिवसेना के फायर ब्रांड नेता संजय रावत अपने लाव लश्कर के साथ मैदान में कूद पड़े। एक के बाद Kirit Somaiya पर हमले करने शुरू कर दिए और उन्होंने ये कहा है, Kirit Somaiya आईएनएस विक्रांत के केस में आरोपी हैं। उन्होंने देश के साथ धोखा किया है। अगर जनता ने इस तरह के लोगों के खिलाफ अपना गुस्सा दिखाया है तो बीजेपी को दर्द नहीं होना चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि इस तरह के लोगों को अगर दो पत्थर मार भी दिया गया तो क्या गलत हुआ। जो देशद्रोह के गुनहगार हैं जनता उन्हें माफ नहीं करेगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि Kirit Somaiya ज़्यादा बोलेंगे तो उनके मुंह में कागज़ डाल दूंगा। इसके साथ ही संजय रावत ने देवेंद्र फडणवीस पर भी निशाना साधते हुए कहा, अगर फडणवीस का महाराष्ट्र में लॉ एंड ऑर्डर के बारे में कोई सवाल है तो वो मुख्यमंत्री से मिलें। बाद में वो राष्ट्रपति के पास जाना है या यूक्रेन जाना है, जहां जाना है शौक से जाएं। लेकिन महाराष्ट्र में उठा सियासी भूचाल थमता हुआ नहीं दिख रहा। अब ये आगे देखना होगा कि इस भूचाल में कौन सा नया सियासी मोड़ आता है। Bureau report, news watch India.
आप देख रहे हैं कि Navneet Rana के बयान के बाद इस तरीके से महाराष्ट्र प्रशासन ने बड़ी कार्रवाई की है। और इसी खबर पे ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी चंदन पांडे जुड़ गए न्यूज रूम से। चंदन, कल Navneet Rana जो है हुंकार भर रही थी कि मैं मुख्यमंत्री आवास के बाहर जाकर के Hanuman Chalisa का पाठ करूंगी, आज इस तरीके से प्रशासनिक कार्रवाई हो जाना।
देखिए चमन, जब Hanuman Chalisa पाठ को लेकर Navneet Rana घर से निकलने वाली थी, उसके बाद से जो घटनाक्रम हुए हम सबने देखे। Navneet Rana के घर पर शिव सैनिकों ने आ, कहा, Navneet Rana ने कहा कि शिव सैनिकों ने मुझ पर हमला किया और ये उद्धव ठाकरे ने गुंडे भेजे हैं। उसके बाद से राजनीति काफ़ी गर्मा गई, लेकिन शाम आते आते क्या Navneet Rana बैकफुट पर आ गई। उन्होंने कहा कि मेरा मकसद पूरा हो गया, लेकिन उन्होंने बताया नहीं कि क्या मकसद था, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरा मकसद पूरा हो गया। जिसके बाद से उन्होंने Hanuman Chalisa का जो पाठ है मातोश्री के बाहर पढ़ने का या मातोश्री के अंदर जो कह रही थी हम पढ़ेंगे, वो उन्होंने रद्द कर दिया और उन्होंने कहा कि मेरा मकसद पूरा हो गया। यही एक सवाल था कि उनका मकसद क्या था, जिसके बाद से वो हेडलाइन में आ गई और Navneet Rana को शाम होते होते उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और पुलिस ने कई एक्ट के तहत उनके ऊपर मुकदमे दर्ज किए, जैसे कि धार्मिक विद्वेष फैलाना, दो समुदायों के बीच नफरत फैलाने जैसे आरोप, संगीन आरोपों के बीच उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया और उन्हें था क्या कहते हैं, जेल भेज दिया गया। चमन,
लेकिन चंदन, सवाल तो ये भी उठता है कि कल की ही बात है, हमने कल की ही सुर्खियों में पढ़ा था और देखा था, हमने खुद ये खबर कवर करी थी और हम लोग खुद कह रहे थे कि Navneet Rana कितने अपने हौसले बुलंद करके सरकार के खिलाफ जा रही हैं, बीजेपी उनके समर्थन में आ रही थी और ये तमाम विपक्षी दलों ने बीजेपी को ये बात भी कही है, शिवसेना के ही काफ़ी सारे नेता हैं, उन्होंने ऐसा कहा कि अगर Navneet Rana ऐसा बयान दे रही है तो बीजेपी को इस पर कोई दर्द या कोई चुभन नहीं होनी चाहिए। चंदन, लेकिन आज ऐसी प्रशासनिक कार्रवाई, आज Navneet Rana को 14 दिन के उनके पति के साथ न्यायिक हिरासत में भेज दिया जाता है, क्या समझेंगे ये महाराष्ट्र सरकार की तानाशाही है क्या?
देखिए, ये महाराष्ट्र सरकार की तानाशाही तो नहीं कह सकते, क्योंकि ये कोर्ट का अपना मसला है और ये कोर्ट किसी भी मुकदमे के बाद वो फैसला लेती है कि हमें किसे जेल भेजना है, किसे बेल देना है। लेकिन जिस तरह से क्या कहते हैं, Navneet Rana आक्रामक थी उद्धव ठाकरे को के लेकर, लाउड स्पीकर के बाद जिस तरह से पूरा विवाद छिड़ा था Hanuman Chalisa और लाउड स्पीकर के बाद, ये कहीं ना कहीं उसी कड़ी में Navneet Rana ने Hanuman Chalisa पाठ करके एक जो हिंदुत्व की छवि बनाने की कोशिश की थी, शायद से यही मकसद था कि वो उन्होंने कहा कि मेरा मकसद पूरा हो गया। और इस शब्द से हम ये भी जोड़ सकते हैं कि जो Navneet Rana है उन्होंने अपनी कट्टर हिंदुत्व की जो छवि बनाई है, निर्दलीय सांसद हैं अमरावती से और उनके पति भी बडनेरा से विधायक हैं, तो ये कुल मिला के कह सकते हैं कि अपनी छवि मजबूत करना चाह रही थी। इस पूरे हो हल्ले के बाद Navneet Rana की एक अपनी छवि बन गई, जिसके बाद से उन्हें एक फ़ायदा मिलता हुआ दिख रहा है। लेकिन जिस तरह से कोर्ट ने उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया, अब उनकी अगली सुनवाई उनतीस अप्रैल को होगी, लेकिन अभी उन्हें चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में ही रहना पड़ेगा। पुलिस इस दौरान तथ्यों और साक्ष्यों की जाँच करेगी और अगली जो चार्जशीट दाखिल करनी होगी उसको लेकर पूरी तैयारी करेगी कि किसी प्रकार से कोई लूप होल ना रह जाए। लेकिन जिस तरह से Kirit Somaiya कल उनसे मिलने गए navneet Rana से खार स्टेशन में, उसके बाद उनके ऊपर
उन पे भी हमला किया गया था कल चंदन,
एक बार क्वेश्चन रिपीट करें चमन।
उन पे भी हमला किया गया था, जो सोमैया साहब मिलने गए थे उनसे कल, उन पे भी हमला किया गया था, हम सबने देखा था।
देखिए चमन, जिस तरह से Navneet Rana हो चाहे Kirit Somaiya हो, दोनों ने कहा कि मुझ पर शिवसैनिकों ने हमला किया है, लेकिन साफ साफ दोनों ने ही हमला उद्धव ठाकरे पर किया। शिवसेना इस पर बैकफुट पे आ गई, लेकिन जिस तरह से क्या कहते हैं संजय राउत मैदान में उतरे और उन्होंने बीजेपी के एक से एक बड़े नेताओं के ऊपर जो ती, तीखे पलटवार किए, उससे बीजेपी बैकफुट पर चली गई और शिवसेना फ्रंट फुट पर आ गई। लेकिन जिस तरह से Kirit Somaiya के ऊपर कल हमला हुआ, Kirit Somaiya को हाई सिक्योरिटी मिली हुई है, उसके बाद उनके ऊपर हमला हो जाना, उनकी कांच के कार के शीशे टूट जाना, उनके चेहरे पर चोटें पहुंचना, ये सब जो भी हुआ कल घटनाक्रम, ये राजनीति का नीचे गिरता हुआ जो स्तर है ये भी दर्शाता है।
लेकिन चंदन, सोचने वाली बात यह है कि किसी जी
चमन
लेकिन चंदन, ये भी तो देखा जाएगा, ये भी तो समझा जाएगा कि एक सोचने वाली बात है कि किसी सांसद पे किसी पार्टी के कार्यकर्ता उनके घर के बाहर जाकर के हमला करते हैं, उनकी गाड़ी गाड़ी के साथ तोड़फोड़ करते हैं, वो सांसद उस पार्टी के कार्यकर्ताओं के खिलाफ शिकायत नहीं करती है थाने में? कहीं ना कहीं Navneet Rana गलत नहीं है क्या अपनी जगह पे? क्या वो दो हिंसा, दो समूहों को बांटने का काम नहीं कर रही थी? उन पे आरोप कैसे लग गए? कोर्ट ने उनको, उनके खिलाफ फैसला कैसे सुना दिया? चंदन,
देखिए Navneet Rana, मैंने आपको पहले भी कहा चमन कि जिस तरह से Navneet Rana एक कट्टर हिंदुत्व की छवि बनाना चाह रही थी, उसी का एक उन
मतलब यह है कि महाराष्ट्र में अगर कोई हिंदुत्व की आवाज उठाएगा तो उसे जेल में डाल दिया जाएगा। चंदन, यह मतलब निकल के आता है सामने,
देखिए चमन देखिए चमन, ऐसी जो भी बातें रही हों महाराष्ट्र में, लेकिन बहरहाल Navneet Rana ने अपना मकसद पूरा कर लिया और उन्होंने अपनी एक छवि बना ली कट्टर हिंदुत्व को लेकर। लेकिन इसमें आ, क्या कहते हैं वो फेमस हो गई और उन्हें फेम मिल गया। Navneet Rana को पूरा महाराष्ट्र अब जानता है, नहीं तो उन्हें नहीं जानता कोई। अमरावती से एक निर्दलीय निर्दलीय सांसद रही हैं।
पूरा देश जानता है।
अब आप चाहे राज्य के स्तर पर कह लीजिए या पूरे देश स्तर पर बात कर लीजिए, लेकिन आज भी यूपी बिहार के कई इलाकों में Navneet Rana को नहीं पहचाना जाएगा।
जी।
लेकिन जिस तरह से वो राष्ट्रीय मीडिया के सुर्खियों में रही, उसके बाद से ये कहा जा सकता है कि एक बड़ा देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा उन्हें जानने लगा है और उन्होंने अपनी छवि जो है वो कट्टर हिंदुत्व की बना ली है। चमन
जी, लेकिन चंदन, ये भी देखा जाएगा कि Navneet Rana को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजा गया है, 6 मई तक वो हिरासत में रहेंगी, लेकिन 29 अप्रैल को उनकी जो जमानत याचिका है उस पर कोर्ट में सुनवाई होगी। क्या स्थितियां देखी जा रही हैं? कोर्ट क्या उनको बेल देगा, उनके और उनके पति को?
देखिए, चमन, जिस तरह से Navneet Rana पर एक के बाद एक मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, जैसे धार्मिक भेदभाव फैलाना, सरकारी काम में दखल देना, इसको लेकर सरकार इनके ऊपर जब मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, इससे अब सरकार का ही पक्ष मजबूत हो रहा है, क्योंकि जितने इनके ऊपर मुकदमे दर्ज होंगे उतना ही इन्हें बेल मिलना मुश्किल होता चला जाएगा। इनके Navneet Rana के विधायक मर्चेंट वो कह रहे हैं कि कई संगीन धाराओं के तहत उनके ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया है, लेकिन जिस तरह से कोर्ट ने चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है Navneet Rana के, उसके बाद से अभी बहरहाल ये स्थिति है कि Navneet Rana की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ती जा रही हैं और बेल चौदह दिन बाद होगा, जब उनतीस अप्रैल को जब सुनवाई होगी तभी स्थितियां साफ हो पाएंगी कि कोर्ट क्या बेल देगा या जेल देगा।
जी, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद चंदन। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने दो दिन पहले दिल्ली में सोनिया गांधी से मुलाकात की। पायलट की इस मुलाकात के बाद राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं होने लगी थीं कि राजस्थान में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने वाला है। इन्हीं चर्चाओं पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बड़ा बयान सामने आया। जयपुर में आयोजित एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इन चर्चाओं को अफवाह करार दिया। उन्होंने कहा कि दो तीन दिन में से मैं सुन रहा हूं कि मुख्यमंत्री बदलने की चर्चाएं चल रही हैं। इन बातों में कोई दम नहीं है, यह सिर्फ अफवाह है, इन पर ध्यान ना दें। ऐसी चर्चाओं से गवर्नेंस पर फर्क पड़ता है।
तो जब मैं पहली बार मुख्यमंत्री बना 98 के अंदर, तब से मैंने सोनिया गांधी को, उन्होंने मुझे चांस दिया चीफ मिनिस्टर बनने का, पहली बार, दूसरी बार, जो भी था, तीसरी बार, तो मैंने उनको उस वक्त से अधिगत कर रखा है। मेरा इस्तीफा तो परमानेंट उनके पास में है, आप समझे? तो मेरा इस्तीफा परमानेंट उनके पास में है, तो आप सोच सकते हो कि बार बार ये आना नहीं चाहिए कि मुख्यमंत्री बदलना क्या हो रहा है। जब मुख्यमंत्री बदलना होगा तो कानों कान किसी को मालूम ही नहीं पड़ेगी, क्या क्या नहीं होगी। इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि आप निश्चिंत रहें। आप जो है ये अफवाह में नहीं आया, अभी मैं दो तीन दिन अफवाह सुन रहा हूँ कि फला ये हो गया, फला वो हो गया, पता नहीं क्या क्या आते रहते हैं। तो मैं सोचता हूँ बिना मतलब का लोग कंफ्यूजन हो जाते थे तो गवर्नेंस में भी फर्क पड़ जाता है। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ आपको, अगर अनस्टेबल रहती सरकार, पता नहीं क्या हो रहा कांग्रेस के अंदर। वैसे भी आप देख रहे हो कि अब स्थिति कांग्रेस की क्या है देश के अंदर, जो चिंता का विषय होना चाहिए पूरे देशवासियों को। आज जो आरएसएस का आदमी भी है, कुछ बीजेपी के समझदार लोग भी है, गडकरी की तरह के, आम नागरिक भी है जिसने कभी वोट नहीं दिया कांग्रेस को, वो भी चाहता है कांग्रेस मजबूत रहे देश के अंदर, एक प्रतिपक्ष की तौर पर रहे। वो देश हित चाहता है, देश हित चाहता है, हित की बात है। वो मोदी जी नहीं कहता कांग्रेस मुक्त भारत बनाऊंगा मैं।
हमारे सहयोगी चंदन पांडे जुड़ गए हैं। चंदन जी, इस तरीके से बयान देना अशोक गहलोत का क्या देखा जा रहा है?
देखिए चमन, जिस तरह से अशोक गहलोत का बयान आया है, इससे राजनीतिक चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही सचिन पायलट मिले हैं सोनिया गांधी के बाद, और उसके बाद से चर्चाएँ तेज हो गई थी कि राजस्थान में जो है मुख्यमंत्री बदलने वाला है। लेकिन इन सभी कयासों पर आप कह लीजिए कि गहलोत ने बयान लग, क्या कहते हैं, विराम लगा दिया। विराम लगाने के कारण उन्होंने कहा कि जब मैं उन्नीस सौ अट्ठानवे से ही मेरा इस्तीफा जो है वो सोनिया गांधी के पास पड़ा हुआ है, तो इसमें उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री बदलने की कोई बात ही नहीं होती, जब सोनिया गांधी चाहेंगी तब मुख्यमंत्री बदल देंगी और किसी को कानों कान भनक भी नहीं लगेगी। तो ये विरोधियों पर भी वार था और अपने जो पार्टी के अंदर गुटबंदी चल रही है उसको लेकर लेकर भी एक क्या कहते हैं कयासों का जो बाजार गर्म था उसके ऊपर भी अशोक गहलोत ने विराम लगाने का काम किया। चमन।
लेकिन चंदन देखिए, देखने वाली बात यह है कि जो राष्ट्र स्तर पार्टी थी एक समय पे कांग्रेस, जिस जो केंद्र में राज करती थी, केंद्र में जिनकी सरकार थी, अब कांग्रेस की स्थिति ये हो गई है कि किसी भी राज्य में उनकी सत्ता में सरकार नहीं है, गिने चुने राज्यों में सरकार है, राजस्थान में है, आ, तो वहाँ पे इस तरीके की इस तरीके से अशोक गहलोत जैसे कद्दावर नेता को बदलने के लिए पार्टी का सोचना और इस तरीके से सचिन पायलट जो उप मुख्यमंत्री हैं उनका इस तरीके से जो पार्टी की मुखिया हैं जो सोनिया गांधी हैं उनसे मुलाकात करना, क्या राजस्थान की राजनीति में बड़ा बदलाव हो सकता है चंदन?
देखिए चमन, आपको कुछ साल पहले जाना पड़ा पड़ेगा जब क्या कहते हैं पायलट जो हैं वो गुजरों के बहुत बड़े नेता हैं और राजस्थान में गुजरों की एक अच्छी खासी पकड़ है सीटों पर। उसके बाद से ही जब क्या कहते हैं सचिन पायलट को उप मुख्यमंत्री बनाया गया, उसके बाद से ही तलखियां अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में देखने को मिली। वो कैबिनेट में ही नहीं हिस्सा लेते थे, जबकि वो डिप्टी सीएम होने के बावजूद भी वो एक कैबिनेट में हिस्सा नहीं लेते थे, कई कैबिनेट के जो कार्य होते हैं उसमें भी हिस्सा नहीं लेते थे। तो ये दोनों जो तलखियां थी वो सामने आ गई और इसी को लेकर आपने देखा कि सचिन पायलट को इस्तीफा देना पड़ा और बहुत मान मनोबल के बाद एक दौर पे ये कयास लगाए जा रहे थे कि सचिन पायलट कांग्रेस से इस्तीफा दे सकते हैं, लेकिन सचिन पायलट ने कांग्रेस को इस्तीफा ना देकर उसी पार्टी में बने रहने की सोच बनाई और ये भी उन्होंने भी अच्छा किया, क्योंकि पार्टी से अगर वो छिटक जाते या दूर चले जाते तो शायद से जो जनाधार है वो भी टूट जाता, लेकिन उन्होंने इस पे काम किया और पार्टी में रहकर ही अपनी स्थिति मजबूत की। और लेकिन अब देख सकते हैं कि जिस तरह से ऐन चुनाव से पहले मुख्यमंत्री बदलने को लेकर कया, कयास लगाए जा रहे हैं, उसके बाद से ये चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया था कि क्या सोनिया गांधी के, देखिए सोनिया गांधी के साथ
पंजाब में भी चुनाव से पहले चंदन जो है मुख्यमंत्री को बदला गया था, उसके बाद के नतीजे हम और आप सब जानते हैं, देश की जनता जानती है कि पंजाब में कांग्रेस की क्या स्थिति हुई, किस तरीके से कांग्रेस का जो है सुपड़ा साफ हो गया पंजाब से। क्या राजस्थान से भी कांग्रेस अपने आप को निकलवाना चाहती है चंदन?
देखिए चमन, जिस तरह से कांग्रेस जो थी वहां पे पंजाब में, वो आपसी सिर फुटव्वल और आपसी मतभेदों की वजह से
तो राजस्थान में भी यही स्थिति चल रही है चंदन, आपसी सिर्फ फुटव्वल है, मजबूत नेतृ-, मजबूत नेतृत्व की कमी है कांग्रेस की, जिस कारण वो फिर से मुख्यमंत्री को बदलना चाह रहे हैं, नया फेस लेके आना चाहते हैं। जुम्मा जुम्मा या चार दिन के लिए मुख्यमंत्री बनाते हैं और अपनी पार्टी को फिर सत्ता से बाहर करवा लेते हैं। क्यों चंदन?
देखिए चमन, ये कहना थोड़ा सा कांग्रेस के साथ नाइंसाफी होगी कि जुम्मा जुम्मा चार दिन के लिए मुख्यमंत्री बनाते हैं।
जी,
एक लंबा टर्म जो होता है वो मुख्यमंत्री के साथ काम करते हैं और उसके बाद जब कांग्रेस के अंदर ही आपसी वितरघात शुरू हो जाता है तो
मजबूत नेतृत्व की कमी है।
ये ये आप इस बात से मैं आपके सहमत हूँ कि कांग्रेस में जो है एक मजबूत नेतृत्व की कमी है। इसी वजह से राज्य स्तर पर जो भी क्या कहते हैं कांग्रेस के अध्यक्ष हैं वो भी फैसले लेने में स्वतंत्र नहीं है। जिस तरह से आप हार्दिक पटेल की बात करिए, हार्दिक पटेल ने भी एक तीखा तंज किया था और जब अब हार्दिक पटेल के सुर बदल रहे हैं तो बीजेपी में जाने के भी कयास लगाए जा रहे हैं। हार्दिक पटेल जो है, पटेल आरक्षण के बाद से वो चमके थे और जिग्नेश मेवाणी और सब आपने देखा जो तीन युवा नेता उभर कर आए थे, उसके बाद सबके अपने अपने रास्ते अलग हो गए। लेकिन बहरहाल हम राजस्थान की बात करें, राजस्थान में सचिन पायलट का एक अपना मजबूत कद है और वो कद्दावर नेता है कांग्रेस के, जिसके बाद से कांग्रेस जो है वो पायलट ने विधानसभा चुनाव में जिताने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी।
जी जी।
पायलट की ही रणनीति थी कि कांग्रेस इतने मजबूत स्तर पर विधानसभा सीटों में जीतती और अपनी सरकार बनाने में का, कामयाब रही। लेकिन एन स्तर एन टाइम पर मुख्यमंत्री बदल दिया गया और अशोक गहलोत को मुख्यमंत्री बनाकर भेज दिया गया राजस्थान। उसके बाद से ही पायलट नाराज हो गए और पायलट ने कांग्रेस नेतृत्व और पार्टी से दोनों अलग रास्ता अपना लिया। चमन।
जी, तमाम जानकारी के लिए आपका धन्यवाद चंदन। ये तो आने वाला वक्त ही बताया कि राजस्थान की राजनीति में क्या बड़े फेरबदल होंगे या बड़े बदलाव होंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News Watch India. नमस्कार।